जनता को साथ लेना हो, अलग-अलग इलाके, धहीं बीमारी घर चुकी थी, उनके कंटेन्मेंट छेतर बनाना हो, हाट स्पार्ट भुसित करना हो, लाग डाउन, कुछ नगरों को सील करना, अनिकों तरह की विवस्थाएं आपके सहोग से बनाई, और अब उन विवस्थाओं का परिनाम है, कि पैसेंट्स पोजेटिव हा रहे हैं, लेकिन संख्या लगातार कम होने लगी है, अब अस्पतालों से डिस्चार्ज भी हो रहे हैं, लोग स्वस्थ हो के, कली भुपाल के चिराईव अस्पताल से, 45 पोरोना पोजेटिव, पूरी तरह से स्वस्थ हो के मेरे बहनों और भाईयों, इस महामारी से डरने की ज़रूबत नहीं है, साफधान रहने की आवसकता है, समय पर अगर टेस्ट हो जाए, बीमारी पता चल जाए, लक्षन दिखते ही अगर दिखा लिया जाए, तो यह सर्दी जुकाम और खासी से, बुखार से बड़ी बीमा बीमारी को पहचाना, अब सब सहयोग कर रहे हैं, और उसी का परिणाम है, कि धीरे धीरे सकारात्मक परिणाम आने लगे हैं, मुझे कहते हूँ खुसी है कि आधा मदप्रेस तो इस बीमारी से मुक्त है, लेकिन हमारे आठजले सिपुरी, मुरेना, छिंदवारा, तीकमग आगरमालवा, साजापुर, मन्सौर, इवम बैतुर में भी पिछले एक सब्ता से, कोई भी नए संक्रमान का केस नहीं आया है, संकट बड़ा है, लेकिन हमारी हिम्मत उससे भी बढ़ी है, सरकार कोई कसर नहीं छोड़ेगी, आपके साथ मिल के इस बीमारी से लड़ेगी, और हम जीतेंगे, कोरोना पॉजिटिव जो पैसेंट से, उनको और उनके परिज़नों को भी घबरानी की जबवत नहीं है, कई बार नाम सुनके ही हम परेसान हो जाते हैं, अब मदलेस में नया प्रियोग कर रहे हैं, जा कोरोना के पैसेंट से, एडमिट है, भाव उनके मन बनोत के बागी साधन, जुटाना, ताकि वो आनन्द महसूस कर सकें, कई बार अकेले रहते रहते भी मन निरास हो जाता है, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, ज़ि lorsqu's जीत हैंगे जब इस वास पैसा करने के लिए, अने को नई गच्विधी हम प्रारम्भ करने जा रहे हैं मेरा फिर कहना है, घबराना नहीं है, लागडाउन का पालन करना है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है, घरों से बाहर नहीं निकलना है, यह पोजेटिब प्रिकरन है, जो इलाके हमारी सम्वेदंसील है, हम विल के इस बीमारी को समाप्त करके जीतेंगे, लेकिन इस बी गरीब बहनों और भाईयों रोजगार के बिना कई बार एक नहीं अन्यकों तकलिफ हैं हमारे गरीब बहनों और भाईयों को हुई है आज मैं आप कहना चाहता हूँ परसोई मैंने फैसला किया है गरीबों के लिए जो योजना संबल वनी थी नई आसा की किरण लेके आई थी वो संबल वोजना पिछली सरकार ने बंद कर दी थी हमने संबल वोजना फिर से चालू करने का फैसला किया है मेरा सिध्धांत रहा है मधुक्देश के संसाधन पर सब का हक है लेकिन सब से पहले गरीबों का हक है संसाधन तो सब के हैं लेकिन सब के पास नहीं है जिन के पा एक करोड से जादा रजिस्टेशन हुआ है उन सब बेहनों और भाईयों को बच्चों की निसुल्ख पढ़ाई है बेटा बेटी को अगर बेहन जनम दे तो जनम देने के पहले जनम देने के बाद 12,000 रुपया दिये जाएंगे अगर बच्चे परते महविद्याले में उनको निसुल्ख सिख्षा की विवस्था की जाएगी बिजली के बिलों की हमने जो एक अलग विवस्था की थी वो विवस्था चालू रखी जाएगी एक्सिडेंट में अगर मृत् संबल योजना के अंतरगत गरीब बहनों और भाईयों को देने का हमने फैसला किया है इससे गरीबों को नफ जीवन मिलेगा नई जिंदगी मिलेगी और ये कोई एहसान नहीं है आपका हक है आपका धिकार है जो इस सरकार ने फिर से देने का फैसला किया है मेरे बहनों और भाईो हमने परियाफ्त मातरा में रासन ताकि भोजन की कोई दिक्कत और कोई कमी ना रहे उसलिए पहले इस तीन महीने के एकटा रासन हमने दे दिया था तीन महीने के एकटा रासन पहले दे दिया लेकिन उसके बार केवल तीन महीने से काम नहीं चलेगा इस अपरेल महीने के अंत मैं और मई महीने के पहले सब्ताए मैं प्रती व्यक्ती पांच किलो अनाच जिसमें गेहूं और चावल दोनों संब्लित रहेगा लेकिन चावल और गेहूं खाएंगे काय के साथ दाल भी चाईए इसलिए एक किलो दाल ये और हमने दो मुईने का दैने का फैसला किया है लेकिन कई गरीब मेरे भाई और मेहन ऐसे थे जिनके रासन कारण मन नाम नहीं थे वो परेसान थे इसलिए पच्चीस प्रकार की स्रेणियां और छाट कर उनको भी रासन उपलब्द कराने का हमने फैसला किया है रासन की चिंता मत करना जितनी जववत होगी उतना देंगे राम की चिड़ईये राम कोई खेट खावरी चिड़ईये भर भर पेट कोई संकट के समय भूखा ना रहे इसलिए अत्रिस खाध्यान का आवंटन भी आवस्थक्ता के अंसार जिलों को उपलब्ध कराने का फैसला किया गया है मेरे बहनों और भाईव मेरे सभी वो भाईव और बहन जो देव्यांग है जो वुजूर्द है सामजएक सुरक्षा पेंसन के अंतरगत आते हैं उनको सामजिक सुरक्षा पैंसन, बिद्वा पैंसन, बिद्धावस्ता पैंसन, निराश्रित पैंसन के रूप में, चालीस लाख हिद्गाईओं की खाते में, दो माँ के पैंसन की रासी, पास सो बासट करोर रुपया हमने खाते में डाल दी है, ये पैसा निकालके, आप आगे बना सकते हैं, हमारे वो मजदूर भाईवे हैं, जो कांस्ट्रक्षन वरकर से निर्माण मजदूर, जिनका पंजी करन हुआ है, आठ लाख पच्ची सजार से जादा हैं वो, ऐसे सभी, आठ लाख पच्ची सजार निर्माण स्रुमकों के खाते में, हमने एक हजार र मजदूरों के फसे मजदूरों को भी, एक हजार रुपे हमने देने का फैसला किया है, और मुखमंत्री प्रवासी मजदूर साहिता है हो जाकि अंतर गट, मेरे जो मजदूर भाई बहें, मदप्रेस के बाहर, अलग अलग प्रदेसों में फसे हैं, वो कितने कस्ट हों, वो एकाउंट नमबर चाहिए, एकाउंट नमबर मिलने के बाद जैसे बेरिफाई होता है, वो बास्तों में दूसरे प्रदेस में हैं, एक हजार रुपे उनके खाते में डाल दिया जाएगा, अभी तक हमने ऐसे मजदूरों के पांच हजार नो सो उन्चालिस मजदूरों के पैसे डाल दिये हैं, सूची आती जाएगी, पैसे हम खातों में डालते जाएंगे, मजद प्रदेस में जो हमारी अत्यंत पिछ़्डी जातियां हैं, बैगा, भारिया, सहरिया, इन जन जाती के मेरी बहनों के खाते में, हमने दो महीने का दो हजार रुपया डालने का काम क उनके खातों में भी ये राशी पहुंच चुकी है हर एक ग्राम पंचायत में अगर भोजन की कोई दिक्कत आती है तो उस दिक्कत को दूर करने के लिए निरासरित भाई बहनों के लिए असहाय भाई बहनों के लिए भोजन और रासरे की विवस्था के लिए 70 करोड रुपे से ज़्यादा की रासी हमने जारी कर दी है मेरे गरीब बहनों और भाईयों अभी तेंदू पत्ता तूटने वाला है मोवे का फूल विन्ना अपने सुरू कर दिया है बनो पच कई लोगों को रोजगार देती है आमदानी बढ़ाती है और तिले हमने तै किया है अभी 25 तारी और भाईयों यह ओने पोने दाम पर ना विके इसलिए हमने मिनिममम सपोर्ट प्राई नियूंतम समर्थन मूल इनका तै कर दिया है अचार की गुठली हम 130 रुप्या प्रती कलो खरीदेंगे इस से ज़्यादा में विके तो ब्यापारी खरीदे इस से ज़्यादा दे तो प्रती कलो हर्रा 20 रुप्या प्रती कलो बयागा 25 रुप्या प्रती कलो हमारे मौवे का फूल 35 रुप्या प्रती कलो मौवे की गुली 35 रुप्या प्रती कलो अलग-अलग दरें हमने तै करके इनको खरीदने का फैसला किया तो ओने पोने दाम पर मत मैंचना इंतजार करना 25 तारी किसे हम खरीद में बाले आप जितना बीन के लाओगे सरकार खरीदेगी जो तेंदू पत्ता है उसकी तुड़ाई भी सुरू होने वाली है 25 रोपे अपरती मानक बोरा की दर से उसकी मजदूरी देने का भी हम काम करेंगे मेरे प्रिये बेहनों और भैयो मैं आप सब को आस्वस्त करना चाहता हूँ रोजगार की कोई समस्या नई रहने देंगे मई महीने के प्रथम सब्ताहर तक हम ग्रामीन शेत्रों में कम से कम 10 लाख रोजगार के अफसर रोज स्रिजित कर देंगे ताकि आपको रोजी रोटी की दिक्कत ना हो लेकिन इाद रखिए उन्ही जिलों में जहां संक्रमन नहीं है जहां संक्रमन ज़्यादा है माँ क्राइसिस मैनेजमेंट उग्रुप से बात करके कौन सी गजभिरी सुरू करनी चाहिए कौन सी नहीं करनी चाहिए यह हम तै करेंगे मेरे किसान बेहनों और भाईयो मैं आप से भी निविदन करना चाहता हूँ हमारी सरकार गरीबों की हमारी सरकार किसानों की सरकार है और इसलिए हमने आते ही तै किया मुक्मनती बनते ही किसान के डेट कार्ट के भुकतान के अंतिमती थी 31 बई हमने कर दी क्योंकि इस संक्रत में किसान पैसा कहां से लाता पिछली सरकार ने आपके फसल बीमा योजना की रासी दवा ली थी 22 सो करूर रुपया प्रीमियम नहीं दिया उसले फसल बीमा योजना की रासी नहीं मिली मैंने आते ही जब ये देखा कि किसानों के साथ चल है थोखा है ततकाल तसला किया और 22 सो करूर रुपया फसल बीमा योजना की प्रीमियम की रासी मैंने ततकाल जमा कर दी और इसलिए 15 लाग किसानों को 2,990 करोर रुपे की राशी फसल बीमा योजना के अंतरगत आपके खाते में डाली जाएगी एक क्लिक से इस राशी को भी आपकी खाते में डालने का काम जल्दी मैं प्रारम करूंगा ये किसान का हक था जो हमने उसको देने का फैसला किया है मेरे किसान बेहनों और भाईयों आपको पता है जब मैं प्रिशली बार मुखमन करी था हमने 0% ब्याज पर करजा देने का फैसला किया था अब आपको मैं फिर से ये सूचना दे रहा हूं खुसकबरी दे रहा हूं कि हम आगे भी किसान को 0% ब्याज पर करजा देंगे ताकी करजा उसके उपर बोज ना बने हमने ये भी टे किया है किसानों को क्राश में किसी सहकारी साथ सम्मित्यों के माध्धम से जो ससल रिन 19-20 में दिया गया था उसके भुकतान किती थी 28 मार्श थी इस संकट किसमे किसान कहा से पईसे लाता और इसलिए हमने तैय कर दिया है कि अब 31 माई 2020 तक वो रासी जमा की जा सकती है और इसका जो ब्याज होता था 55 करोड रुपया वो हमने सरकार के खजाने से भरने का फैसला किया है ताकि किसानों को दिक्कत ना हो मेरे किसान बेहनों और भाईयों चिंता मत किजिए खाद की ववस्था बीच की ववस्था आदानों की ववस्था वो सब हम ढंक से कर रहे हैं जिन अलाकों में तीसरी फसल होती है वहाँ जहां नहर छूट सकती थी नहर छोड के हमने मूं इत्यादी की फसल के लिए पानी दिया है और कोस्स हमारी ये है कि जहां किसान तीसरी फसल पैदा करता है उसके लिए परयाब्त बिजली भी हम किसान को दे दें ताकि संकट के समय तीसरी फसल पैदा करके भी किसान अपनी आमदानी बढ़ा ले एक निवेजन और आप सबसे करना चाहता हूँ ये भ्यानक संकत का समय है खरीजी की कल्पना करने इस समय मुश्किल थी बारदाने नहीं थे गो डाउन नहीं थे जवस्थाएं नहीं थी लेकिन आसे ही पहले दिन से मैंने बारदानों की ववस्था आपको पता है के पश्चिम बंगाल रहे जूड के कारखाने बंद हो गए तो हमको जूड के बारदाने नहीं मिल रहे थे हमने प्लास्टिक के बारदाने यहां बनवाने का काम युद डिस्टर पर प्रारंब गिया है पूरी ववस्था हमने बनाई देको महमाल भाग गए मजदूर नहीं है बिहार से और दूसे जगे से आते थे जो हम्माली का काम और भोने का काम करते थे लेकिन हमने इन सारी ववस्थाओं को इस्ठानी लोगों से पूरा करवाने का सैसला किया और ये सहस्दा किया कितनी भी कधिन परिस्थितियां हो हम अन दाता के अन को खरीदेंगे उपारजित करेंगे इसलिए हम गेहूं खरीद रहें हम चना खरीद रहें हम मसूर खरीद रहें सरसों की खरीदी हम जल्दी सुरू करने वाले हैं ताकि किसान को उसके पसीने का पूरा मूल मिल जाए और मुझे कहते हो खुसी है कि खरीदी अब पूरी टाकत से सुरू हो गई है रोज किसान हजारों किसान आ रहे हैं और अपनी उपज बैचरे जल्दी उनके खाते में पैसा डलना सुरू हो जाएगा हमने बैंकों को जिनके सानों से पहले खरीद कर ली है बैंकों को पैसा दे दिया है जल्दी बैंकों के पास से वो पैसा आपके खाते में आना सुरू हो जाएगा मेरी प्राफ़तना एक ही है धैरी रखना ऐसे मैं सोने के बाद ही खरीदी के अंदर पर आना भीन मत लगाना क्योंकि कोरोना का संकट है और ये विस्वास रखना कि मैं हूँ पूरी उपच खरी दूँगा जल्दी बाजी मत करना मास्क लगाना है सैनिटाइजर से हाथ साफ करते रहना है साब उन से हाथ धोना है और मास्क जरूरी नहीं है कि आप खरीद के लगाओ अपने गमशे को धो और उसी को मास्क बना लो लेकिन केवल उपार जहीं एक मातर तरीका नहीं है हमने ये फैस्टा भी किया कि मंडी में आने की जरूरत नहीं है क्योंकि कोरोना का संकट है मंडी में ज़्यादा लोग इकटे नहीं हो सकते इसलिए ब्यापारी सौदा पत्रक के माध्धम से आपके घर पर आकर भी आपके अनाज को खरीब सकता है और मझे कहते हुँ खुसी है कई ब्यापारी और किसानों ने आफसी सहमती से ऐसे सौदे किये हैं मुझे एक सिकायत आज मिली और वो सिकायत यह थी कि हम्माली का पैसा कुछ जगे किसानों से वसूला जा रहा है मैंना साफ निर्देश दियें कि ब्यापारी और किसान जिस भाव पर सौदा करेंगे वो पूरा पैसा ब्यापारी को किसान को देना पड़ेगा उसमें से हम्माली वो नहीं कातेगा यह मैंने निर्देशित किया है मेरे किसान बेहनों और भाईयों आप चाहें तो अलग प्राइवेट मंडियों में भी अगर कोई मंडि बना के दुकान बना के प्राइवेट खरीद करना चाहता है तो प्राइवेट खरीद केंडरों पर भी आप अपने अनाज को ठीक मूल मिलने पर बैस सकते हो समर्थन मूल पर हम खरीदी रहे हैं तो वो सुराच्छा कवच हमारे पास है ही उसकी चिंता करने की जरुवत नहीं है हमने खरीद केंडर पर्याप्त मातराम बढ़ा है 47 से ज़्यादा खरीद केंडर है और तो लिए उपज की चिंता आप मत करना मैं किसानों की चिंता करूँगा किसान बेहनों और भाईयो संकट का समय है धहरी का परिचे देना मिलके हम सब इस संकट से निकलेंगे मेरे प्यारे बच्चो मैं तुम से बहुत लार करता हूँ बहुत प्यार करता हूँ मेरे कई बच्चे बाहर फसे दे कोटा में भी फसे हुए थे आज ही कल और आज मैं 27 सो से ज़्यादा ऐसे बच्चे बस भेजकर बापस बुला लिये गए हैं अब वो अपने घरों पर जा रहे हैं हमारे ऐसे बच्चे देखो इस संकत में साबधानी रखने की जबवट है और साबधानी रखते हुए हमने उनको घर पहुचाया है पुट्ट पर्ती में भी जो लोग फसे थे हमने ऑनलाइन परहाई की भी जबस्था करने का फैसला किया है और इसलिए इस दोरान ऑनलाइन महाविध्यार और विध्यालों में अध्धन और अध्धापन का कारी किया जा रहा है ताकि यथा संबभ हम परहाई में कोई कमी ना रहने दें मेरे बच्चों के चूंकि स्कूल बंद है इसलिए पहली से लेके आठवी तक के 87 लाग से जादा बच्चों को मध्धान भोजन योजना का लाव मिल जाए इसलिए उनके खाते में हमने 165 करोड रुपे की राशी जमा कराई है 2,000,000,000 रसोईवें को भी 2,000,000 रुपया मिलेगा तो रसोईवें को भी काम मिल जाएगा और बच्चों को खात ध्यान की विवस्ता हो जाएगी मध्यान भोजन की विवस्ता हो जाएगी मेरे भाझी भाझी यो 165 करोड शुद्धी नहीं गई थी जब मुझे ये पता चला तो तब काल मैंने 430 करोड रुपे की रासी मिसन वन किलिक के माध्धम से छात्र छात्राओं के खाते में डाल दी है यह उनका अधिकार था यह उनको दैनी चाहिए था इसलिए हमने किया एक से आठ तक की कछा एक से आठ तक के बच्चों को जनरल प तुमारे साथ है तुमारा भविस से बहतर बने के योजनाए मेरी बंद कर दी गई थी जिसमें मेदा भी विद्धारती प्रोस्तानी योजना जैसे योजना का विलाब बहुत कम दिया था मैं उन सब की समिख्ष कर रहा हूं और जल्दी ही उन्ही योजनाओं को मैं फिर से रोजगार चाहिए हमारी सेल्फ हल ब्रौप की बेहने उन योनिफाम को बनाने का काम करें इससे बच्चों को योनिफाम मिलेगी और बेहनों को रोजगार मिलेगा मेरी प्रीय बेहनों संकट के समय आप एक काम बहुत अच्छे डंग से कर सकती हैं अब富रामीन छिках्रों मे हमारी कई बेहने कर रही है हमारी हजारों बेहनों ने 69 लाग से ज़्यादा फेस मास्क बनाए है और पूरे प्रदेश के नागिर कोंद्वारा वो उप्योग किये जा रहे हैं अभी मास्क की बहुत आवसक्ता है फेस कबर चाहिए और इसलिए उस आवसक्ता को देखते हुए हमने प्ये तै किया है कि इन मास्क के निर्मान का काम हम ब्यापक प्यमाने पर माताओं और बेहनों से करवाएं इसलिए कि योजना बनाई हैं उसका नाम मैंने दिया है जीवन सक्ती योजना क्योंकि मास्क आज जिन्रगी देने का काम कर रहा है और इसलिए मेरी प्ये बेहनों अगर आप इप्चुक हैं कि घर बैठे मास्क बनाए आपको कहीं नहीं जाना तो ऑनलाइन आप पंजियन करवाएंगे मॉबाइल के माद्धम से पंजियन हो जाएगा बिस्तरत जानकारी में आपके पास भेज रहा हूँ और आप मास्क बनाएंगे आपने जो मास्क बनाए उनकी ग्यारा रुपया प्रती मास्क की दर से राशी एक दिन के अंदर आपके ठाते में भेज दी जाएगी और आपके बनाएंगे मास्क राशन की दुकानों और अन्य दुकानों पर उपलब्द रहेंगे प्रदेश की जन्ता को मास्क मिल जाएंगे और मेरी बेहनों को मास्क बनाने से रोजगार मिल जाएगा हमारी बाकी संस्थाएं भी और कारखाने भी अपनी आवसक्ता के अंसार हमारी माताओं बेहनों से मास्क बनवाने का काम कर सकते हैं मेरे बेहनों और भाईयों हमको एक नहीं अनेकों प्रिकार की आर्थिक गत्विधियां प्रारम्धू करना है परिस्थितियां देखके हमने ये तैकिया है कि अलग अलग जिले जहां संक्रमध नहीं है कई आर्थि गत्विधियां हमने प्रारम्ध कर दी मंद्रेगा के काम हमने प्रारम्ध कर दी है निर्मान के काम हमने प्रारम्ध कर दी है तेजी से कई तरह के काम हम और प्रारम्ध करेंगे ताकि लोगों को रोजी भोटी मिल सके जो कारखाने थे कुछ जगे छोड़कर जहां संक्रमन बहुत जादा है उनको छोड़के कारखानों में भी काम सुरू करने की अनुमती दी है हमने ये भी तै कर दिया है कि 8 घंटे की स्थान पर चाहें तो 12 घंटे भी मजदूर काम कर सकते हैं बसरते उसी रहसों में उनको मजदूरी अधिक दी जाए सबताहमे च्शे दिन भी काम कर सकते हैं इसकी अबदी इसकी अनुमती भी हमने दी है ओबर टाइम की पातरता उन मजदूरों को होगी और इसलिए कार खाने भी हमारे काम सुरू कर सके जहां संक्रमण नहीं है इस बात का हम प्रियास कर रहे हैं अन्यकों प्रकार की ऐसी गत्विधियां अभी हम सुरू कर रहे हैं ताकि लोगों को रोजगार मिल सके मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कोरोना से लड़ने के लिए रोग प्रतिरोधक शम्ता हमको बढ़ानी पड़ेगी आयरवेदिक, हॉम्योपेथिक अन्यकों प्रकार की बहुत कारकर दबाईया हैं हम रोज से हम भी आयरवेदिक कारह का सेवन कर रहा हूँ और 24 घंटे में से 18, 19 और 20 घंटे भी काम कर रहा हूँ मैं आप से भी निवेदिक कारह या इस तरह की दबाईयां जिसको भारत सरकार के आयूस विभाग ने जिकमंड किया है उनका सेवन जरूर करें अभी हमने ऐसी आयरवेदिक, होमेथिक दबाईयां एक करोड बीस लाग से भी अधिक घंटियों को आयस विभाग के माध्यम से वित्रित किये लेकिन हमें एक नई योजनी बना रहा हूँ जीवन अम्रित योजना इस योजना के अंतरगत हमने ते किया है कि ये आयरवेदिक कारह जो हम पी रहे हैं जिसको आयस विभाग ने रिकमंड किया है ग्राम पंचायतों और नगरी निकालों के माध्यम से घर घर बांटा जाएगा अगले तीन मईने में एक करोड से अधिक परिवारों को ये काड़ा पैकिट्स बित्रित करने का लक्ष हमने दिया है रोग हो जाए उससे बेतर है हम प्रित्रोदक्षमता बढ़ा ले ताकि रोगी ना बने हम वसमें आरवेती राम बाने उसका उप्योग हमको जरूर करना चाहिए मैं आज आभारी हूँ सथ मुझ मैं हमारे धाक्तर हमारा पैरा मेडिकल स्टाफ नर्स हमारे पुलिस के जबान हमारे पुलिस के अफसर हमारे नगरी निगायों के राजस के अनेकों कर्मचारी अधिकारी और उससे भी जादा समास से भी दिन और रात अपनी जिन्दगी को दाव पे लगाके कोरोना के खिलाफ युध लड़ रहे लड़ाई लड़ रहे हैं उसलिए हमने मुख मंति कोरोना युधा कल्यान युद्ना के माध्थम प्रदेश के कोरोना नंतरन के कारेमें लगे हुए से सबी करमयों के लिए भी अन्होंनी हो जाने पर राजश करकार की ओर से 50 लास रुपे की सहायता प्रदान करने का फैसला किया है भगवान ना करें कभी ऐसा दिन आए कि हमको ये 50 लास रुपे देना पड़े लेकिन कभी-कभी ऐसी दुर्भागे पून घटनाय हो जाती है हमने ये भी फैसला किया है कोरोना के पाजिटिब मरीज के साथ तो कि डाक्टर्स काम कर रहे हैं स्वास्ट करमी काम कर रहे हैं बाश्ट वाए हो, कमपाउंडर हो वो जो काम कर रहे हैं उनको 10 जार रुपया पृतिमाह प्रोस्ताहन रासी देने का काम करेंगे और इस भी प्रिकारिया दी और किसी भाग का स्वास भाग के अधरिक्त कोई कर्मचारी कोरोना से संक्रमित हो जाता है तो इलाज तो निसुर्क होगा ही लेकिन दसजार रुपया की क्रोस्ताहन राशी भी दी जाएगी मेरे बेहनों और भाईयों इंदोर की जूना इंदोर ठाने के ठाना प्रभारी हमारे साथी जावाज अफसर देवेंदर चंदरवन सी नहीं रहे उज्जेन के नील गंगा ठाना प्रभारी यस्वन पाल भी करोना के संक्रमण से लड़ते लड़ते चले गए इन दोनों कर्मवीरों को मैं प्रणाम करता हूँ चास लाख रुपे की सम्मान निधी देने का सस्ला गया एक्स्टर ओर्णरी पैंसन मतलब उनके सर्वसकाल तक पूरी बेतन उन परिवारों को देंगे और उनको कर्मवीर पदक से सम्मानित किया जाएगा जो उत्रिष्ट काम कर रहे है पुलिस के हमारे अफ्सर, जबान, दिन और रात लगके उन सब के लिए भी हमने कोरोना पदक देने की का सेसला किया है 15 अगस्ट के दिन दिया जाएगा और भागी भी दिभागों की कर्मवीर जो बहतर उत्रिष्ट काम कर रहे है जो काम से हो सकता था सरकार से हो सकता था दिन और रात हमने करने की कौसिस की है मैं आप सबसे निवेदन करना चाहता हूँ कौरोना से लडाई लंबी लडाई है ये एक दो दिन एक दो मैंने की नहीं है हो सकता इससे जादा लंबी भी चले लेकिन फिर भी घबराने की जरूरत नहीं है सारी जवस्ता हैं बनाते हुए हम लडेंगे और जीतेंगे हिम्मत और होसला है तो तो यम्राज के मौत के मौँसे भी वापस लोट जाते है उसे चिंदा मत कीजिए साबधानी रखना है जितनी चीज़ें पहले बताई गई है मानी प्रधान मंत्री जी और उनके नित्रत हुए है भारत के प्रधान मंत्री ऐसे योद्धा है कि सारी दुनिया कह रही है कोरोना से लडाई में सबसे सार्थक प्रयास वगर की है नित्रत वगर दिया है तो हमारे प्रिय प्रधान मंत्री स्रिमान नरेंदर मोधी जी ने दिया है मैं उनका भिनन्दन करता हूँ और उन्हों ने जो चीजें तैकी है, सरकार ने जो चीजें तैकी है उसका हम पूरा पालन करेंगे 27 तारीप को मानि प्रधान मंत्री जी मुक्ख मंत्रियों के साथ फिर बैठक करने वाले हैं उस बैठक के बाद आगे के काम भी तेह होंगे एक दुखत घटना इस वीट में जरूर हुई मेरे बेहनों और भाईों दमो जिले की हमारी एक बिटिया दुरभागपूर घटना की सिकार हुई है दोनों दरिंदे पक्र लिए गए हैं उनको छोड़ेंगे नहीं किसी भी कीमत पर समवेदंसील अपराध मानते हुए वो फासी के फ्टक्ते तक पहुँचे इसमें कोई कसर नहीं छोड़ी जाएगी बिटिया की पूरी देख रेख और हिलाज सरकार करेगी ताकि आगे उस बेटी का भविश्व उजवल हो मैं आप सब से निविदन करना चाहता हूँ आप हिम्मत और होसले रखिए मिलके हम लड़ेंगे और एक बात और ये चुनोती है कोरोना का संकट मैं पैसे की कमी की बात भी नहीं करूंगा विवस्थाएं करेंगे और आगे बढ़ेंगे मुझे पूरा विश्वास है आप और हम मिलके कोरोना को भी हराएंगे और मध्धपदेश को आगे बढ़ाने का एक नया इतिहास भी रचेंगे आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार